जैहिन डिफेंस लवर्स, सुवागत है आप सभी का डिफेंस इंसाइट के एक और बेहदी फ्रेश एपिसोड में आज की वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी के लिए एक सवाल है और वो सवाल यह है कि आप में से ऐसे कितने हैं जिनके मन में कभी ये खयाल आया हो प्रहंबोज जैसी सूपरसोनिक क्रूज मिसाइल है तो फिर हम निर्भे जैसे सबसोनिक क्रूज मिसाइल को क्यों विक्सित कर रहे हैं तो अगर आप उनमें से हैं जिनके मन में सवाल आया है तो आज की इस वीडियो में आपको काफी ज़ादा मज़ा आने वाला है क्योंकि आज के एपिसोड में हम आपको इस सवाल का जवाब देंगे और आपको बताएंगे क्या के हमें सबसोनिक क्रूज मिसाल की भी जरुवत क्यों है तो इसलिए वीडियो को स्किप मत करना और एंड तक जरूर देखना और हाँ अगर आप इससे कोई ऐसा है जिने पहले से इस सवाल का जवाब मालूम है तो आप भी इस वीडियो को देखिए क्या पता आपको भी कुछ नई जानकारी मिल जाए और बाके हमारा तो क्या है हमें तो आपको व्यू मिली जाएगा तो चलिए बहुत समय ना गवाते हुए बढ़ते हैं हमारे आज के इस एपिसोड की तरफ वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक छोटी सी जानकारी है और वो यह है कि इस एपिसोड में हम आपको जो भी जानकारी देने वाले हैं उसके रिगार्डिंग एक आर्टिकल हमारी ओफिशल एबसाइट defensexp.com पर publish already किया जा चुका है तो अगर आपने से कोई ऐसा है जिनने जानकारी English में चाहिए तो वे हमारी ओफिशल एबसाइट पर जाकर इसके रिगार्डिंग जो आर्टिकल है उसको consider कर सकते हैं और बाकि हिंदी वाले बने रहे हैं इस वीडियो में तो चलिए अब आते हैं इस वीडियो के में टॉपिक पर और सबसे पहले आपको बताते हैं कि आखिर ये सबसोनिक और सूपर सौनिक क्रूज मिसाइल वाला concept शुरू कहां से हुआ तो देखिए सूपर सॉनिक और सबसॉनिक जो ये दो अलगलग क्रूज मिसाइल वाली डॉक्ट्रिन्स हैं इसे दुनिया भर में फॉलो किया जाता है जैसी कि एक डॉक्ट्रिन अमेरिका और उसकी सारी नेटो एलाइस फॉलो करती है तो वहीं दूसरी डॉक्ट्रिन रश्या द्वारा फॉलो की जाती है और इसलिए भ्रमोस और निर्भे मिसाल की जरुवत को जानने से पहले आपको इस डॉक्ट्रिन के बारे में पता होना चाहिए अभी ये मत कह देना कि डॉक्ट्रिन का मतलब क्या होता है और ये एक ऐसा दोर था जिससे में दोनों देश अपने आपको एक सूपर पावर साबित करने में लगे हुए थे और चुकि इन दोनों सूपर पावर की बीच अगर कोई चीज थी तो वो था एक विशाल समुंद्र और इसी वज़े से उसे में नेवी की इंपोर्टेंस और भी ज़ादा थी और फ़िसी तरह की सिनेरियो में एरक्राफ्ट कैरियर्स की जो महत्विता थी वो अपने आपी बढ़ गई थी तो इस वज़े से USA ने विक्सित किया नुकलिर पावाट सूपर कैरियर्स पर चुकि यूएससर यहनकी सोवियेट्स के पास USA के कमपैरिजन में बजट की थोड़ी कमी थी अगर ने एक तरिके स्याइन की बज़ें इरक्राफ्ट के हम्हार विक्सित करना जया जादा प्रिफर किया है और उनके एक single shot के विए hit करने की जो probability थी वो भी काफी ज़्यादा थी यानि कि अगर उस weapon को fire किया है तो इस बात के पूरे chances बने रहते थे कि वो अपने target को hit पक्का करेगा और वह इन दूसरी तरह USA जिसके पास अच्छा कासा budget था और उसे इस तरह की weapons के कोई specific requirement भी नहीं थी क्योंकि USA के जो अधिकतर targets थे वो होते थे Soviet Union के छोटे destroyers और frigates और उसे वज़े से USA को कोई high single shot kill probability वाली missiles की जरुवत नहीं थी और इसे वज़े से उन्होंने इसके बज़ाए अधिक missiles को वो carry कर सके इस बात पर जादा focus किया और इस वज़े से जो western countries थी उन्होंने अपनी naval doctrine को harpoon, tom hawk, exonet ऐसी एन्य सबसोनिक cruise missile की आसपास रखा और वहीं Soviet से उनकी naval doctrine वो P800 onic जैसी बड़ी और बल की लेकिन deadly supersonic missiles की आसपास थी और इस वज़े से दुनिया में सबसोनिक और supersonic missile वाली doctrine मनी और इसलिए अगर आप गौर करेंगे तो आज के समय में भी ऐसी कई सारी western navies हैं जिनके inventory में आपको कोई भी supersonic cruise missile नहीं मिलेगी हालनकि जो Russia है उसने अब एक hybrid model को अपना लिया है यानि कि उसके पास subsonic और supersonic दोनों ही तरह की missiles हैं और अब तो Russia ने hypersonic missiles की मामले में भी अमेरिका के comparison में अच्छे कासी बड़त हांसिल कर ली है और अब ऐसे में जो हमारा देश भारत है और भारत की great इंडिया नाम forces है तो इनमें आपको western और Russian दोनों ही तरह की technologies देखने को मिलती है तो इस वज़े से भारत ने भी एक hybrid cruise missile वाली doctrine को अपनाया है यानि कि भारत के पास भी subsonic और supersonic दोनों ही तरह की missiles हैं और अब अगर आपको यहां तक समझ आ गया कि subsonic और supersonic cruise missile वाली doctrine क्या है तो अब हम यह समझने की कोशिस करते हैं कि हमें भ्रमोस और निर्भे जैसी अलग-अलग missiles की जरुवत क्यों है और इसमें सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों अलग-अलग missiles के propulsion system की तो इसमें जो भ्रमोस missile है वो यूज करती है two-stage propulsion system इसकी जो पहली stage है वो है solid rocket booster जो की अगली stage के लिए कुछ required certain velocity को gain करने के काम आती है और जो second stage है वो है liquid ramjet motor की और यही वो stage है जो missile को supersonic रफतार हांसिल करने में मदद करती है वह यह अगर बात करें निर्भे missile की तो निर्भे भी भ्रमोस की तरह ही एक two-stage missile है जिसकी पहली stage में है solid rocket motor और दूसरी stage में है एक turbo fan engine इसे power मिलती है liquid fuel से और उसी वज़िसे इसका जो propulsion system है वो के वल missile को subsonic रफतार तक ही ले जा सकता है यानि कि करेब 0.8 mag किलोमेटर में हो जाएगा करेब 987 किलोमेटर पर रार लेकिन अगर आप इन दोनों टेक्नोजिस को compare करेंगे तो ब्रहमोस का propulsion system भले ही ब्रहमोस को सूपरसोनिक रफतार देता है लेकिन ये निर्भे मिसाइल के propulsion system के comparison में ज्यादा complex है, ज्यादा बलकी है और ज्यादा expensive है इसके अलावा ब्रहमोस मिसाइल जो सूपरसोनिक रफतार को हासिल करने के लिए रैम जेट इंजिन के मदद लेती है लेकिन इसे वज़े से ब्रहमोस मिसाइल के जो इंजिन है वो ज्यादा fuel thrustry है यानि कि वो ज्यादा fuel consume करता है और इस वज़े से ज्यादा रफतार तो ब्रहमोस को मिलती है लेकिन उसे अपनी range के साथ compromise करना पड़ता है वहीं अगर बात करें निर्भे सबसोनिक क्रूज मिसाइल के small turbo fan engine की तो वो ब्रहमोस मिसाइल के comparison में ज्यादा fuel efficient है इस वज़े से निर्भे मिसाइल की भली speed कम है लेकिन यहाँ पर उसे अपनी range के साथ कोई compromise नहीं करना पड़ता है example कि आप इसको ऐसे समझ लेजिए कि जो एक typical Tom Hawk टाइप की subsonic cruise मिसाइल होती है तो उसकी minimum range ही करीब 1500 km तक है और आप इसे इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि एक है 1000cc की super bike और एक है 110cc की normal economic bike आप जो 1000cc वाली super bike है उसका engine powerful है तो उसकी रफ्तार भी अच्छी खासी होगी लेकिन उसका mileage उतना ही बेकार होगा वहीं जो 110cc वाली bike है उसका engine उतना powerful नहीं है लेकिन जुसको mileage होगा वो उस 1000cc वाली super bike से double से भी जादा होगा इसके लावें दोनों अलगलग missiles के जो weight और form factor है वो भी काफी जदा प्रभाव दालता है जैसे कि अगर आप ब्रहमोस missile को उसी की similar range वाली किसी subsonic counterpart से compare करेंगे तो ब्रहमोस अपने subsonic counterpart के comparison में थोड़ी heavy और bulky निकल के सामने आएगी और वहीं अगर आप ब्रहमोस और निर्भे को ही ले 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 तो ब्रहमोस missile का वजन करीब 3000 kg है याँ तक इसके जो air launch वाला variant है उसका वजन भी करीब 2500 kg है वहीं जो निर्भे subsonic cruise missile है उसका वजन केवल 1500 kg है और ज्यादा वजन होने की वज़े से आप ब्रहमोस missile को उतनी संख्या में carry नहीं कर सकते हैं जितनी संख्या में आप निर्भे missile को carry कर सकते हैं अलकि DRU ब्रहमोस missile की एक lighter variant पर भी काम कर रही है जिसको नाम है ब्रहमोस NG जिसको लेकर कहा गया है कि ये वजन में हलका होगा और compact होगा लेकिन फिलाल उसे भी develop होने में थोड़ा समय बाकी है लेकिन ब्रहमोस NG missile की जो range होगी वो भी 290 km तक ही रहने वाली है इन सबके अलावा एक और important factor होता है और वो है cost यानि की कीमत का और जब बात आती है supersonic missiles की तो cost एक major factor में आता है फिलाल निर्भे missile की cost का exact data भी public domain में उपलब्द नहीं है तो इसलिए हम ब्रहमोस missile की unit cost को compare करेंगे अमेरिका की Tom Hawk subsonic cruise missile से तो अमेरिका की जो Tom Hawk missile है उसके per unit cost पड़ती है 1.5 million dollar और वहीं ब्रहमोस missile की cost है वो पड़ती है करीब 2.7 million dollar यानि कि subsonic cruise missile के comparison में लगभग double यानि कि कहने का मतलब यह है कि जिस कीमत पर आप एक ब्रहमोस missile को launch करेंगे तो उसे थोड़े कम कीमत पर आप 2 Tom Hawk missiles को fire कर सकते हैं तो ये तो होगे subsonic और supersonic cruise missile के अलग-अलग parameters जिनके बारे में हमने आपको बताया लेकिन इस सबका conclusion क्या निकला तो वो जाने से पहले अगर आपको यहां तक वीडियो पसंद आ गई है तो वीडियो को तो लाइक जरूर कर दें और वो लाइक आप सूपर सौनिक रफ़तार से करते हैं सब सौनिक वो आप पर है तो लाइक कर दिया है तो वापिस आ जाते हैं में टॉपिक पर और आपको बताते हैं इस पूरी वीडियो का conclusion तो देखिए ब्रहमोज मिसाल के एक सबसे खास बात यह है कि इसे हवा, पानी, जवीन इन तीनों मैंसे किसी भी प्लेटफॉर्म से लाउंच किया जा सकता है और अगर आप इसे मुखी रूप से एंटी शिप क्रूज मिसाल के तो पर इस्तमाल करते हैं तो यह बड़ी ऐसानी से अपनी सूपरसोनिक रफ्तार, अपनी मैनेरिबिलिटी, अपनी सी स्कीमिंग कैपिलिटी इन सभी के साथ दुश्मन के एर डिफैंस सिस्टम को पैनेटरेट कर सकती है हाला कि इसके सूपरसोनिक रफ्तार के साथ आपको रेंज के साथ कहीं न कहीं कॉंप्रमाइस दो करना पड़ेगा लेकिन हाँ यह जरूर है कि इसका इस्तमाल आप उन टार्गिट के खिलाफ कर सकते हैं लेकिन इसके पूरी तरीके से डैवल अप होने के बाद फिर हम निर्भे मिसाल का इस्तमाल उन लैन एडाइक रोल्स के लिए कर सकते हैं जो काफी ज्यादा दूरी पर हैं जहां तक ब्रहमोज मिसाल नहीं जा सकती है और खास करके ऐसे टार्गिट जिनको किसे भी तरके air defense system से सुरक्षा नहीं मिली हुई है आप इसको इस example से समझ लीजिए कि अगर हमें किसी मच्छर को मारना है तो उसको मारना के लिए हम कोई तोप ठोना चलाएंगे यानि कि कहने का मतलब यह है कि ब्रहमोज जैसी सुपर सौनिक क्रूज मिसाल का इस्तिमाल और टार्गिट के खिलाफ करना waste है जो कि किसी एक जगा पर बैठी वी बतक की तरह है क्योंकि जब हम उस target को ब्रहमोस missile की कीमत के आधी कीमत पर और वो भी दो गुना दूरी से hit कर सकते हैं तो फिर हम ब्रहमोस missile को waste क्यों करेंगे यानि कि कहने का सीधर सा मतलब यह है कि निर्भे missile और ब्रहमोस missile दोनों के अपने अलग-अलग roles हैं जो अलग-अलग तरीके से निभाएंगे और यह दोरों missiles एक दूसरे के competitor नहीं है बलकि यह एक दूसरे को compliment देने के लिए हैं और फिलाल अभी इंडिया ने भी निर्भे missile के रोल के लिए कुछ limited संख्या में rationalism की caliber missile का इस्तबाल करती है लेकिन एक बाद निर्भे missile के इंड़क्ट हो जाने के बाद फिर हमारे पास एक ऐसी technology होगी जो एक तो स्वधिसी तोर पर विक्सित हुई होगी और दूसरा वो एक superior range के साथ आईगी और उसलिए हम कह सकते हैं कि निर्भे missile इंड़राम forces की capabilities को काफी हद तक बढ़ाने में मदद करेगी और अई बात ब्रहमोस की तो ब्रहमोस अपने आप में एक ऐसा weapon है जिसकी deployment की एक खबर सुनकर ही भारत की जो adversaries है वो confuse उने लग जाती है कि इसका जवाब किस तरीके से दिया जाए और बाके तो आप समझदारी हैं और बात को समझ गए होंगे और बाके हम भी इस वीडियो को end करना चाहेंगे और आप से कहना चाहेंगे या अगर आपको वीडियो पसंद आईए तो like करिए, share कीजिए इस वीडियो को लेकर कोई भी सुझाव हो, सवाल हो, comment section हमेशे कितरा open है अगर आपने चैनलन को subscribe नहीं किया है तो subscribe जरूर कर लें और बाके हम जल्दी मिलेंगे ऐसी interesting topic के साथ तब तक के लिए जय हिंद वंदे मात्रम